Hello Everyone, Welcome back to my channel Wisdom Academy आज हम करने वाले हैं हमारी 6th class का chapter 5th I hope इससे पहले आपने तीनों chapter की वीडियो देख लिए होगी जिसमें हम chapter 1, 2, 3 कर चुके हैं 6th class का और जो कि हमारी EVS में एक बहुत जादा important part रखता है क्योंकि देखो EVS का है surrounding हमारे आसपास का और हमारे EVS के उसमें directly बोला हुआ है कि भले ही आपका जो सिलेबास है वो 1, 2, 5th का है NCRT का बट उसका जो लेवल हो वो definitely 12th वाला होने वाला है तो इसलिए series में की हम कर रहे हैं कि means अगर in case question आगे से आता है जैसे 6th, 7th 6th की जो बुक है उसका नाम है हमारी प्रित्वी तो प्रित्वी के बारे में definitely हमारा जाना जरूरी है क्योंकि उसी में तो हम रहते हैं और 7th क्लास की बुक का नाम है हमारा पर्यावरन तो हमारा परेवरेंड अगर हम EBS पढ़ रहे हैं और हमारा परेवरेंड फिर हम कैसे छोड़ सकते हैं तो इसी में हम यह जो चैप्टर कर रहे हैं पहले पहले की वीडियो देख लो फिर ही इसके बाद आप इसको सुनना या देखना तभी आपको समझ में आएगा कि यह क्या है तो इससे पहले जो हम तीन चैप्टर कर चुके हैं पार्ट चार की मैंने वीडियो इसलिए नहीं डाले क्योंकि वह चैप्टर ना बहुत इजी है बहुत इजी इन दसेंस की पेपर में भी उसमें से कुछ इतना पेपर की परण्ट अव्यू से इतना जादा इंपॉर्टन नहीं है और आस ता कुछ चैप्टर में से कोई यह जो आज हम पढ़ने वाले हैं पार्ट पांच प्रित्वी के प्रमुक परिमंडल तो यह बहुत जादा जरूरी है और यह वीडियो थोड़ी सी भी बढ़ी रहेगी क्योंकि इसमें काफी सारी चीजे दी हुई है एक इस चैप्टर में बहुत सारी चीजे है बट अभी प्रित्वी के प्रित्वी के परिमंडल परिमंडल क्या होता है कि जिस चीज में हम रहते हैं उसमें मंडल कैसे बनता है देखो प्रित्वी में अगर हम रहे रहे हैं तो एक तो देखो क्या है जल मंडल जल है पानी है तभी तो प्रित्वी है वायू है वायू में हम सब असास लेते हैं और पानी और हवा जहां पर मिलेगी हो में रहने के लिए जगा चाहिए उसको बोलते है भूमंडल चीक है तो जहा यहां पर पर एक इंसान को रहने के लिए जगा मिलेगी पीने के लिए पानी मिलेगा सास लेने के लिए वायू मिलेगी तो वह क्या हो जाता है तीनों चीजे जहां पर मिल जाती है वह जाता है जीमंडल यानि वहां पर इंसान बसना शुरू कर देता है खाने के लिए नहीं तो जल में तो 24 घंटे पानी के अंदर रहे नहीं सकते हैं और वायू मंडल है तो खाली वायू का क्या करेंगे जब हम खड़े नहीं हो पाएंगे रहनी पाएंगे पानी नहीं मिलेगा ठीक है तो एक जो आधर शिस्तिती होती है किसी भी जीव इनसान के रहने के लिए किसी मैंने हाँ पर लिख लिए कि विष्ट के सबसे उचा परवत कौन से मांट एवरिस्ट एक दिया हुआ था यू नियो में करके तो यह आपको पता यह जू यू नो आपके पेपर की पाइंट अब व्यू से कितने जादे इंपोर्टन होते इनी में से कोशन आते स्पेशली यू पी एससी इनको इतनी वेटेस देता है तो हमारा पेपर तो पहली बार बनने वाला है यहां से एंसी आइटी बेस तो डेफिनेटली हमें बहुत अच्छे से करना चाहिए इन डू यू नो को विष्ट का सबसे उचा परवत है मांट एवरिस्ट के आपको मैं पताते बहुत सदा बाहर कोशन रहे हैं यह कि नेपाल में मांट एवरिस्ट को क्या बोला जाता है सागरमाथा है ना बंगलादेश में क्या बोला जाता है तो यह चीज़ा आपको पता हूँगी इसी के साथ यह दे रखा है कि आपको पता है यह तो दुनिया का सबसे बड़ा पर बहुत बड़ा गयाप है फ़िए दुनिया का सबसे गहर फाण मेंरियानागर्थ बहुत इम्पोटेंट है पर हां परशान्थ महासागर्थ च्मार के अंदर स्तित बहुत है यह रहता है जेकिन शहाएं भी बठासिते सबाणी कनी आज परृत है तो आप इससे पहले आ जाते ह工作 में आ स्बस्क्राइब शारे महाधीब आप प्रिद्वी सान महाधीप न को सात महाधीप एशिया जीह जाते हैं हम पर दुश्मन पाकिस्तान नहीं है जो ऐस Biz ya थीर सबसे बढ़ है एशिया क्या है पूरी दुनिया का सबसे बड़ा महाधीब है क्यों क्योंकि इसने पृत्वी के कुल छेतर का 1,3% ले रखा है अभी लास्ट वीडियो में हमने डिसकस कर रहा था कि कितने पर जल है कितने पर पृत्वी है तो पृत्वी कितने पर है 21% आप निकाल दो तो 29% पर पिद्वी है तो 29% कभी 1 by 3rd तो सिर्फ इस एशिया ने ले रहे सिर्फ एशिया ने इक एक इससा प्रद है 11 और अकेले ने 30 तो यह एक उच्छतो बात होगी ही अग्यहों तो इसके हमारा है जिसमें हम रहते हैं हम इंडिया यहां पे stand करता है इशिया में सबसे बड़ा आदीफ है पूर्वी के छेत्र का एक बटे तीन ने रखा है यह पूर्वी गोलार्द में स्थित है और यह करकरेका बूमद्दे के बीच में इस्थित है तो मैं आपको बता देती हूं यह इरी हमारी करकरेका एक है यूराल परवत बहुत फेमस परवत है अपने पड़ा होगा वैसे इसका कुछ काम नहीं है बट हम इसको याद क्यों करते हैं क्योंकि एशिया को यूरोप से अलग करता है एक और यूरोप महादीब भी है इसको भी पढ़ेंगे हम तो वह भी है तो इसको अलग कौन कर पर अच्छे से समझ में तो यह दिखा आती है यहां से अमारा स्टार्ट हो जाते है यूरोप कितना है ना तो यह दूसरा सबसे छोटा है मिन सबसे छोटा है यह लेकिन दूसरे नमर का सबसे छोटा कौन सा है उस्टेलिया ठीक है सबसे छोटा है पहले नमर पर यह छोटा है फिर दूसरा सबसे छोटा कौन सा है यूरोप यह फैक्ट इसी के साथ था यहीं पर था तो मैंने सोच यहीं पर पता दूँ आप विज तीन और गजरते हैं यह तक्त चुछ कर दाएं यह और यह सब्सक्राइब कर सबस्केजिआ कifter है चाहिव मे आपसा देखा नीसा तरफ फाराव मेटा walking पिर इसके बाद आता है हमारा तीसरा अफरीका तो सबसे बड़ा हमारा महादीब कोन सा है अफरीका पहला सबसे बड़ा है एशिया फॉल्परीका इसकी खास बात मुझे क्या लगती है means ये एक ऐसा अकेला continent है अकेला ऐसा महादीप है जो करकरेखा मकरेखा वो मद्देरेखा तीनों को ही टच करता है means तीनों हो करके जाती है इसे तो इसकी बहुत अच्छी बात है और ये दोनों ही point है आपके remember रखने वाले याद रखने वाले कि क्या है सहारा रेगिस्तान है वो दुनिया का सबसे बड़ा गरम मरुस्तल है ठीक है एक तो गोवी मरुस्तल भी है जो सबसे बड़ा है लेकिन यहाँ पर हमको क्या ध्यान रखना है दुनिया का सबसे गरम मरुस्तल सबसे जादा गरम रेगिस्तान कहां पर है अफरीक में उसका नाम क्या है सहारा क्योंकि अफरीका में गर्मीत ना पड़ती है तो इसको किसी सहारी की जरूती है तो किस सहारी की जरूती है तो किस सहारी की जरूती है उसको अफरीका को क्योंकि अफरीका में ही सहारा रेगिस्तान है ठीक है तो स सबसे लंबी नदी कोन सी है नील वो भी अफरीका में और इसको लिए करको मकर्वा भूमद्य रेखा के लिए मेगा है यह बार आपको फिर से उपर दिखाती हूं ये देखो आपको दिख्ञा है साउथ अफ्रीका ठीक है यह अदिखो सबसे बूर्डर पाने वाले सारा उध यह साथ इसकी जलसंदी भी बताती हूं देखो यह रहा हमारा अफ्रीका कॉंटिनेंट आपको दिख रहा होगा तो देखो यह तीनों लाइन से जाते हैं यह जा रहा है यह देखो विशुवत रेखा जारी है भूमद्य रेखा जिसे कहते हैं अचे 인े आता है लाट है जो तीनों लाइन से फट्रीका कॉंटिनेंट तिक संप्रीड क realized सबसे पहले एशिया फिर अफ्रीका फिर आता हमारा इसके बाद हमारा इसके बाद हमारा उतरी अमेडिका ث gratis नॉर्थ अमेरीका सब्से तीसरा बढ़ा है तीसरा सबसे बढ़ा यहां पे क्या यह पनामा इस्थल कशनधी है, बगत इंपॉटेन्ट करते ह्याँgач जो उत्तरी अमेरिका दक्शिड अमेरिका शोड़ती है ठीक है उत्री अमेरिका को दक्षिन अमेरिका से जोड़ती है तो अगर कभी भी कोशन आता है कि उत्री अमेरिका को दक्षिन अमेरिका से जोडने वाली जलसंदी का नाम क्या है या स्थलसंदी का नाम क्या है तो आप क्या बताओगे पनामा जल संधी यह जोडती है यह फारत और श्रिलंका को जोडने वाली जल संधी का नाम है पाक जल संधी पाकिस्तान और इंडिया के μीच बीच में होगी लेकिन ऐसे नहीं है। इसको अलग से लिखा हुआ है इसमें देखो आपको याद क्या रखना है सबसे पहले मांट एवरेस पर कौन चड़े थे तो न्यूजीलेंड के एडमन हिलेरी ठीक है न्यूजीलेंड के एडमन हिलेरी और भारत के तेंचिंग नौर के शेरपा 29 मई 1953 को मांट एवरेस पर लूशन रटलो लेकिन अगर आप आप ik पढ़ लोगे तो लूशन की जरूति नहीं रही है तो सबसे पहले कोन चलेते एडमन हिलेरी और भारत के तेंचिंग नौर के शिरपा और जपान की कौन चड़ी है जुंको तो भई ठीक है 1975 में ये चड़ी थी ठीक है और इंडिया से कौन चड़ी हैं तो वह तो बहुत फेमस नाम में यानि की बच्छेंदरी पाल जो कि 1984 को चड़ी थी ठीक है मोस्ली सब मई में चड़ रहे हैं देखो 29 मई 16 मई 23 मई क्योंकि वहां की सिच्वेशन सही रहती होगी मेभी इस टाइम पर चड़ने के लिए तो आप कोशन क्या है एडमन हिलेरी तेंजिंग नौर के शिर्पा आदमियों में सबसे पहले चड़े जपान की जुंकोतु भई सबसे पहले चड़ी महिलाओं में और इंडिया में कौन चड़ी बच्छेंदरी पाल ठीक है अब आते हमारे दक्षिड अमेरिका में तो विष्वत वह मकर्रेखा के बीच में वुति तो विएरा विष्वत रेखा यहीं माकर रेखा इसके बीच में यहाँ पर है और इसमें एक फेमस है पर एक साथ को मैप में देख लेंगे तरह हमारा औस्टेलिया इम ने बता था सबसे चोटा महादीब है और यह नहीं मतलब महादीब खाखे हैं तो आस्टेलिया एसा महादीब है जहां पर बहुत जादा पाए जाते हैं दक्षिरी गुलाद में इस्तित होता है अभी हमने देखा यहां पर कोने की साइट पे था दक्षिरी गुलाद में और यह सिर्फ मकर रेखा को टच करता है ठीक है तो यह ऑस्टेलिया फिर अंटांटिका क्या है चौथे नमर का सबसे बड़ा होता है या फिर आप छोटा भी है नमर पर ऐशिया दुसरे नमर पर यह अफ्रीका तिसरे नमर पर फ्री अमेरिका तो शोड़ो देता हैं ठीक है तो मैं तो फडूरु के मध्य में और यहां पर आंप Hmmm नहीं है मतलब यहाँ पर इस थाइम आनव नहीं मिलेंगे और यहाँ पर भारत ने अपने शोंदर के अधिस्थापित करें जो के नाम याद रखना बहुत इंपोर्टेंट है मेत्री दक्षिर गंगोत्री और भारती ठीक है तीन स्टेशन अमारे अभी तक शोदी केंद्र य तो आप इनको सारी चीजों को एक बार मैप में देख लेते हैं तो यह रहा देखो हमारा उस्ट्रेलिया दक्षिर दुरूप में है बिल्कुल और यह मकर रेका से जा रहा है तो बिल्कुल बात ठीक है यूरोप का हमने पहले से पढ़ लिया यह यहां पे था साउथ अफ़े अच्छे से समझ में आ गया होगा क्या माधीप है वैसिकली बस इनके इंपोर्टन पॉइंट्स हमने पढ़े हैं यह देखो हमारा जो जलमंडल है क्या है यह हमने पहले भी डिसकस कर रहा है कि 70% पार्ट पर क्या है पानी पानी है मैं पानी पानी हो गई पानी पानी है यह 97% जो जल है महासागरो में महासागरो में आलवडी जल है और बरफ के रूप में पहाडों पर जमा ऊथी देखो एक बाद दुबारा बताती हो 97 जो परसंट है 3 परसंट भी बरफ जल भूमितर रूप में है उसमे से भी हमारे पास जो सिर्फ पीने वाला पानी है जिस पानी को हम पी सकते हैं उसकी मातरण है स्रिफ 0.3% यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है 0.03% पानी हम पी सकते है बाकि वो भी आलवडी जल है जिसको हम प्योरिफाइर करके पीते हैं तभी आप अपने घरों में प्योरिफाइर वगेरा सब लगवाते हैं तो वो चीज यह देखो ठीक है तो क्या है यहाँ पर कि पीने का जल है तो वो 0.03% है बाकि आलवडी जल है जो बरफ और जल भूमिगत के रूप में चुपा हुआ है बाकि सारा महासागरों में तो इसी तरीके से हम अपने महासागर भी पढ़ लेते हैं कितने महासागर होते हैं तो ये बचपन से ही पढ़ते वे आते हैं तो हमारा पांच महासागर होते हैं तो उसमें सबसे पहले famous कोन से हमारा पर्शांत महासागर ठिक है अब पर्शांत महासागर का है पृतवी का एक बटे 3 भाग पर है संट के एक बटे तीन भाग पर वो और यह अनी उनत्यिसका एक बटे 1 बटे 3 कर लोय है जनी 20 का एक बटे भी 3 करोगे तो पूरी पूरी την प्रतिवी का एक बटे 3 भाग यह सो का एक बटे 3 भाग यह है त्यातीस पर सिर्फ पर शाल्थ महा सागर है ठीक है और यह लगबग वरताकार होता है वरताकार की शेप में है और इसके अंदर मरियाना गलता है जो हम उल्रेडी पर चुके है ठीक है फिर नेक्स्ट आता है हमारे पास Atlantic Maha Sagar, यह क्या है, दुसरा सबसे बड़ा सागर है, उपॉटेंट है Asakar का अब देखो, कोशन थोड़े से अडवांस हो गए है प्रशांत Maha Sagar से कोशन नहीं आता, क्योंकि सब उसका बता देते हैं, अब कोशन आता है Atlantic Maha Sagar में से, क्योंकि दुसरा सबसे बड़ा SAKAR का सहागर है दूसरा सबसे बड़ा सहागर है उपर से यह S की शेप बनाता है ठीक है मैं आपको इस मैप में दिखाती हूँ अगर में दिखा पाती हूँ तो यह S की शेप बनाता है देखो इस तरीके से कैसे North Atlantic Mahasagir, देखो यह इस तरीके से कुछ है validам यहां से यहां पर पूरा फैला हुआ है पूरा इस तरीके से यहांपे फैला हुआridook यहांपे फैला हुआ है तो इसलिए इसको एस सको बोला जाता है और यह यहां से आने जाने के लिए तो यह वैपार की डिस्टी से सबसे व्यस्त महासागर है बड़ा तो प्रचानत महासागर है लेकि फिर भी वो इतना जादा बिजी नहीं रहता जितना यह रहता है क्योंकि इसका यूज कही ना कहीं कभी ना कहीं कैसे लगा रहता है तो यह कुछ important चीज़े हैं Atlantic महासागर में जो हमें पता होने चीए फिर इसके बाद है हमारा हिंद महासागर ये हिंद महासागर एक ऐसा महासागर है जिसका भारत के नाम पर पर नाम पढ़ा है तो ये हमारे important है वाई हिंदूस्तान हिंदु ए Candace दक्षडि महासागर बारत के नाम पर पढ़ा में इसाथ प्रशांत महासागर को आलक्रिटिक महासागर से जोडता है क्या इंपुर्टेंट है इसमें एक बैरिंग जलसंदी है बह aroma डेयुओ्ट है बहुत बहुत बैरिक जन सल्दी को रखे हैं जिससे परशांत्मार को यह आर्कषान्त को जोडती से टियू संदी एक बार मैप में भी हम देख लें थे देखो यह अंटार्टिका है यहां पर हमारा ओशन होंगे देखो यह हमारा इंडियन ओशन चीक है यह हमारा नौर्थ अंट्लांटिक ओशन यानि प्रशांत महासागर यह हिंद महासागर है अंट्लांटिक महासागर है यह हमारा दक्षिडी सागर रोशन है देखो दक्षिड में है पूरा नीचे दक्षिड की तरफ है इसलिए इसका नाम दक्षिड है दक्षिडी सागर इसलिए ही इसका नाम दिया गया है ठीक है अब यह जो हमारा अंटार्टिका है यह पर हमारा आर्कटिक महा सागर है ठीक है तो यह था हमारा महासागर अब एक चोटा सा पॉइंट है और एक और बना हुआ देखो अभी है प्रित्वी पर हमने तीन चीजे पड़ी तो पहले पड़ा हमने भूमंडल सबसे पहले देखा तो भूमंडल में हमने देखा कि प्रित्वी को साथ महादीपों में बाटा सबसे जरूरा में अOMEध्य पंच टमे तो भी थोई विए तो इसलिए वाईं मंडल के बारे में भी पडना जरूरी है और दिसरी परण्ग क्लण तो इसमें इतना जादा डिटेल में नहीं दिया हुआ है बर जब आप 7th class के NCRT करोगे उसमें बहुत डिटेल में है तो उसी में हम डिटेल में पढ़ेंगे कोई दिक्कत नहीं है अभी क्या है पांच परते बाटे हुई है आप उन पांच परतों के नाम याद रखलो जैसे हम यहाँ पे रहते हैं तो सबसे पहली परते है शोब मंडल फिर आती है सबताप मंडल फिर आती है मध्य मंडल फिर आयन मंडल और बहिर मंडल तो देखो मध्य मंडल तो आपको ड पर आधायन मंडल जिसमें संचार रेडियो तरंगे और प्रस्तावित की जाते हैं या से आती है या कहलो इसको भेजा जाता है तो यह आता है आयन मंदल फिर होता है बहुत होता है इसका विस्तार तो यह होती है पांच पड़ते और यह पॉइंट है कि उचाई के हिसाब से घनत वुवा तापमान में कमी आते रहती है क्यों होता है जैसे जैसे हम उपर चलते जाएंगे जितना उपर बढ़ते जाएंगे ठीक है तो क्या होता है उचाई के इसाब से हमारे घनत वुवा तापमान में कमी होने लगती है तो इस वज़े से क्या होता है कि हमें सास लेने में दिक्कत होती है क्योंकि जैसे जैसे हम गहना तभी में कमी आएगी तापमान में कमी आएगी ठंडी लगने लगेगी ठंड बहुत जादा बढ़ जाएगी तो वहां पर क्योंते हैं वायू का थोड़ी सी कमी पर चलेती है जिस वज़े से परवतरोहियों को सास लेने में कछिनाई होती है ठीक है तो बस यह किलियर हो गया होगा अच्छे से आपको समझ में आया होगा